नमस्कार दोसको जैगाउं मिरस में आपका स्वागत है एक बार फिर जैगाउं थाना अंतरगात दलसिंग पारा छेतर में एक बार फिर एक ट्रक जो है एक वहन जो है दुरघटना ग्रस्त हुई है पलट गई है और आप आप सभी के समय चे द्रिश्य दिखाना चाहेंगे क कि यहाँ पर केस तरह से केस तरह से दलसिंग पारा माल गोदाम के नजदिक यह जो ट्रक है यह पलट गई है आप सभी के समय चे द्रिश्य दिखाना चाहेंगे हम लोग यहाँ एक दादा है हम लोग बात करेंगे दादा यह कैसे हुआ यह घटना उदर से जो आ रहा था सा है यह घटाए आ रहा था अतियांत भेलंस खरब हो गया उसका कोई बोल रहा है कि ड्राइबर गया फिया था ने प्या वहाता भी अबβα्लन कbn बेलनस का हरा है व्याँ भी यह तो आप ल Ow EE-WOOD लेकी अटर ले मालूमने का लेके जा रहा है यह मालुम pesos लिड़े हुआ लेक तो नहीं हुआ नहीं देखा गारी अब बैठा हुआ था जब एक्सिरेंट हुआ कितना पांच गंटा जैसे हुआ इस तरह से वहां जो है पल्टा है और अभी तक किसी भी तरह का किसी भी व्यक्ति का हताहत होने की खबर नहीं है लेकिन आपको दिखाना चाहेंगे कि वहान पलटा है अभी यह गाड़ी का जो यहाँ पर समान वगएरा है उसे दूसरे गाड़ी में लोड करने का प्रक्रिया चल रहा है और यहाँ बगल में क्रेन भी मौजूद है आपको यह भी दुरुशे दिखा दे क्रेन भी जैसे ही इसके अंदर का समान जो वेगरा जो है वो इस गारी में लोड कर लिया जाएगा तो ये गारी को यहां से हटा दिया जाएगा हाला कि आपको ये दृश्य दिखाना चाहेंगे दोपैर का समय है कोछ काम करने वाले जो वेक्तिगन है वो ये समय खाने पीने का काम कर रहा है लेकिन ये एक बात कहने पड़ेगी कि किसी भी प्रकार का कोई हताहत होने की खबर नहीं है अलू से लदियोई ये वाहन परटी ह है और ये दृश्य आप सभी के समक्स हम लोग दिखा रहे हैं और ये पहली बार ये घटना नहीं है कि इस तरह से इश्यन हाईवे पे गाड़ी पल्टी है ज्यादा तर देखा जाता है कि सडक किनारे सडक किनारे दूसरे तरफ जाके गड़े में पलड़ जाती है लेकिन ये जो गाड़ी है ये सडक पे ही साइड में पल्टी है और जैसे कि लोग बता रहे हैं कि आनियंत्रित होके गाड़ी पल्टा है और इसमें किसी भी प्रकार का कोई जानमाल का नुक्षान अभी तक कोई नहीं हुआ है ड्राइवर चोटिल बताया जा रहा है लेकिन कुछ लोग ये भी कह रहा है कि ड्राइवर जो है नसे में था लेकिन इसकी पूष्टी अभी नहीं हुई है और ये दृष्या आप देख सकते हैं आप आपको ये दृष्या आपको दिखाना चाहेंगे किस तरह से यहां पे यहां पे गाड़ी पल्टा है शीशा गाड़ी का जो ये कहा जा सकता है कि इस दूर घटना में किसी भी प्रकार का अभी तक जानमाल का नुक्षान का या कोई भी चपेत में आने का कबर अभी तक नहीं मिला है कैसे ये घटना हुई क्या हुई इस बारे में लोग केवल बता रहे हैं कोई बोल रहा है कि ड्राइवर नसे में थ तो कोई बोल रहा है कि गाड़ी अनियंत्रीत होके पलटा है लेकिन ये इस तमय की तस्वीरे आप सभी के समख चाम लोग दिखा रहे हैं दुरगटना हुआ है एक ट्रक पलटा है आलू से लदा हुआ ट्रक पलटा है इस तमय इसमें के जितने भी आलू के बोरिया है वो पुलिस अधिकारी भी देखे जा सकते हैं तो ये अपडेट है इस समय की और अपडेट यही है कि एक बड़ फिर एशेन आईवे पे इस तरह से गाड़ी पलटा है और इस समय ये दृश्य दिखाते हुआ हम लोग यहां से विदा लेंगे और फिर किसी और छेत्र से होते रहिएगा जैहिन